कटिहार संसद्य छेतर में दुवित्य चरण की तहत 26 अपरेल को तंपन मतदान की मतगणना की तयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है चार जून को कटिहार नगर के छेन गाचिया स्थ बजार समीती में मतों की गिंती की जाएगी जिला निर्वाचन पताधिकारी सह जिला पताधिकारी मुनेश कुमार मीना ने कहा कि मतगणना सुभा आठ बजे से शुरू होगी मतगणना को लेकर कर्मियों को प्रशिक्षन भी दिया गया है अलग-अलग हॉल में छैविधान सभा छेतरों में मतों की गिंती की जाएगी जबकि जिले के कोड़ा विधान सभा छेतर की गिंती पुर्णिया लोग सभा छेतर के तहत पुर्णिया में होगी उन्होंने बताया कि मतगर्णना को लेकर सभी तयारियां पूरी कर ली गई है जिला अधिकारी मनीश कुमार मीना ने बताया कि मतगर्णना को लेकर पूरे जिले में धारा 144 लागू है सभी प्रकार का सुरुच्छा से समंदित व्यावस्ताओं में मुख्य रूप से जैसे क्या को पताया कि थ्री लेयर स्कूरेटी होता है काउंटिंग होल के आसपास में किसी प्रकार का अनुत्राइट वहान का प्रमिशन अलाव में रहेगा और जितने भी मतदना करना अभी करता रहेगा उन सभी का भी पास क्या धर प्रमिशन अलाव नहीं रहेगा इसलिए सभी लोग उस दिन सभी लोग सतर्क रहें और उस रोर के अनुत्राइट नहीं रहें साथी पूरे जिले में धारा 145 वर्तवा में प्रभावी है और मतदना और निर्वाचन का कार्य समात्त होने तक रहेगा इसलिए कहीं पर भी अनाव से घ्वीर अनाव से घुजूम उक्ता करने का प्रमिशन नहीं है इसी प्रकार इलक्षन कमिशन के डायर्टिंग के अलोग में कहीं पर भी विजह जुलूस और अन्य चीज का प्रमिशन नहीं है वहीं जिले के पुले सदिक्षक जीतेंद्र कुमार ने कहा कि मतगणनास थल के आसपास सुरक्षा व्यवस्था बढ़ा दी गई है साथी मतगणनास थल पर दो कमपनी पारा मिलेटरी फोर्स को भी तैनात किया गया है उन्होंने कहा कि मतगणना केंद्र के अंदर तथा शहरी छेतर में भी जगय जगय चौक्षा और आहो पर पुलिस बल को तैनात किया गया है ताकि किसी भी प्रकार की अन्होनी ना हो सके जैसा कि आप लोग सभी अवगत हैं चार जून को जो है काउंटिंग प्रस्तावित है इसको लेकर के दो कंपणी हमें बाहर से भी प्रस मिल रहा है और एक कंपनी एक्ष्ट्रा है जो हमारी फ्रस उसको भी उम्योव लाइज किया गया है तो हमसे लोग करते हैं कि मतघर्णना के दिन ही या उसके बाद भी किसी भी परकार का कोई भी भी भीर या कोई भी रूमर या किसी भी बाद का आप लुक्त भी शु